हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का daily question practice में हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग डील करेंगे बायोलॉजी के topic cell cycle and cell division के एग्जाम्पलर क्वेश्चन से। तो जो लोग पहली बार हमसे इस लाइव वीडियो में जुड़े हैं उन सभी को मैं बता देना चाहती हूँ कि Dr SLOK chemistry लाते हैं रोज रात दस बजे daily question practice. तो इसी के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और ले लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन।
तो चलिए आइए स्टूडेंट्स ले लेते हैं अपना cell cycle and cell division का पहला क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है मियोसिस रिजल्ट इन, मियोसिस का क्या रोल है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं, इसके ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शन नंबर वन है production of gametes, option number two है reduction in the number of chromosome, option number C है इंट्रोडक्शन ऑफ वेरिएशन और ऑप्शन नंबर डी है ऑल ऑफ द अबव। तो आप सभी लोग अपना आंसर सोच लें, तब मैं आपको सही आंसर बता देती हूँ कि इसका सही आंसर क्या है। तो उम्मीद है आप सबने अपना सही आंसर दे दिया होगा। तो मैं आपको सही आंसर बता देती हूँ। इसका सही आंसर है ऑल ऑफ द अबव। ऊपर के सभी ऑप्शन मियोसिस के रोल्स में आते हैं। तो चलिए अपना अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है at which stage of meiosis does the genetic constitution of gamete is finally decided. कौन सी स्टेज है मियोसिस की जिसमें जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन गैमीट का फाइनली डिसाइड होता है? तो आइए ऑप्शंस देख लेते हैं, इसके ऑप्शंस क्या हैं। Option number A metaphase one, option number B anaphase two, option number C metaphase two और ऑप्शन नंबर डी एनाफेज वन। तो आप सभी लोग अपना आंसर लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में, तब मैं आपको सही आंसर बता देती हूँ। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद है आप सबने अपना आंसर दे दिया होगा। तो चलिए अब अपना अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है meiosis occurs in organisms during. Meiosis कब होता है ऑर्गेनिजम्स में? तो ऑप्शंस क्या क्या हैं, इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ऑप्शन बी है vegetative reproduction, option number C है both sexual and vegetative reproduction, option number D है नन ऑफ द अबव. तो आप सब लोग अपना आंसर सोच लीजिए, आपको इनमें से कौन सा करेक्ट लग रहा है उसे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। उम्मीद है आप सबने अपना सही आंसर सोच लिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number A sexual reproduction. Meiosis occurs during sexual reproduction. तो आइए चलिए आइए अपना अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है during anaphase one of meiosis इनमें से कौन सी इवेंट्स टेक प्लेस करती हैं? तो आइए अपना ऑप्शंस देख लेते हैं। हमारा ऑप्शन ए है homologous chromosome separate, option number B है non homologous autosomes separate, option number C है सिस्टर क्रोमैटिड सेपरेट और ऑप्शन नंबर डी है नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स सेपरेट। तो उम्मीद है आप सब लोग अपना आंसर सोच रहे होंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आने लायक क्वेश्चन है। तो आप सभी लोग अपना ऑप्शंस फिर से देख लें और अपना ऑप्शन जो आपको सही लगता है वो कमेंट बॉक्स में लिख दें।
तो उम्मीद है आप सब लोग अपना आंसर्स सोच लिया होगा, आप सभी लोग ने अपना आंसर्स लिख दिया होगा। तो चलिए इसका सही ऑप्शन बता देते हैं। इसका सही ऑप्शन है होमोलॉगस क्रोमोसोम्स सेपरेट। अगर यहीं पे एनाफेज वन के जगह एनाफेज टू होता तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाता? अगर यहाँ पे एनाफेज टू होता तो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता, सिस्टर क्रोमैटिड्स सेपरेट। तो चलिए आइए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है mitosis is characterised by. Mitosis की कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है इसमें? तो आप सभी लोग ऑप्शंस देख लीजिए। ऑप्शन नंबर ए है reduction division, option number B है equal division, option number C है हमारा both reduction and equal division, option number D है नन ऑफ द अबव। तो उम्मीद है आप सब लोग ने ऑप्शन ध्यान से पढ़ा होगा। फिर से बता देती हूँ ऑप्शंस क्या क्या है, reduction division, equal division, both equal and reduction division, और ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ द अबव। तो ऑप्शन सोच लीजिए, देख लीजिए आपको कौन सा आंसर सही लग रहा है, तो मैं आपको सही आंसर बता देती हूँ। तो उम्मीद है आप सबने सही आंसर सोच लिया होगा। तो इसका सही आंसर है बी, इक्वल डिवीजन। माइटोसिस का कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये है कि उसमें इक्वल डिवीजन होता है। तो आइए चलिए देख लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है a bivalent of meiosis one consist of. जो बाइवेलेंट होता है मियोसिस वन का वो उसमें क्या होता है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं, two chromatids and one centromere. Option number B है two chromatids and two centromere. Option number C है four chromatids and two centromere. Option number D है four chromatids and four centromere. तो उम्मीद है आप सबने अपना सही आंसर सोच लिया होगा। तो आप लोग अपना सही आंसर सोच लें, सही आंसर लिख दें। ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। उम्मीद है आप सब लोग इसको अच्छे से पढ़ रहे होंगे, सही जवाब सोचा होगा आपने। उस जवाब को आप कमेंट बॉक्स में लिख दें ताकि मैं आपको सही जवाब बता सकूं। इसका सही आंसर है option number C, four chromatids and two centromere. तो चलिए अपना अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है question number seven, cells which are not dividing are likely to be at. जो सेल्स डिवाइड नहीं करती हैं वो cell division की कौन सी स्टेज में होती हैं? तो ऑप्शंस देख लेते हैं, इसके ऑप्शंस क्या हैं। Option A G one phase, option B G two phase, option C G naught phase और ऑप्शन डी एस फेज। तो आप सभी लोग अपना आंसर सोच लीजिए। उम्मीद है आप सबने अपना आंसर सोच लिया होगा। तो आइए चलिए इसका आंसर बता देते हैं कि सही आंसर इसका क्या है। आसान क्वेश्चन था, उम्मीद है आपने सही आंसर दिया होगा। तो इसका सही आंसर है option number C, G naught phase. इसको डॉर्मेंट फेज भी कहते हैं। इस फेज में किसी भी तरीके की cell division नहीं होती। तो आइए अपना अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है which of the following, which of the events listed below is not observed during mitosis. Mitosis के दौरान इनमें से कौन से इवेंट शो नहीं करती? तो ऑप्शंस ले लेते हैं। हमारी ऑप्शन ए है क्रोमैटिन कंडेंसेशन, ऑप्शन बी है movement of centrioles to opposite poles, option number C है appearance of chromosomes with two chromatids joined together at centromere, option number D है क्रॉसिंग ओवर। तो उम्मीद है आपको भी इसका आंसर पता ही होगा। आसान क्वेश्चन है।
उम्मीद है आप सबने अपना आंसर दे दिया होगा। मैं इसका आपको सही आंसर बता देती हूँ। इसका सही आंसर है क्रॉसिंग ओवर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लीजिए, इसका रिवीजन कर लीजिए, इसको सही से सही सही आंसर इसका जान लीजिए। तो चलिए आइए अपना अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन कौन सा है? हमारा अगला क्वेश्चन है identify the wrong statement about meiosis. In given statements में से कौन सी स्टेटमेंट मियोसिस के अकॉर्डिंग रॉन्ग है? तो ऑप्शन देख लेते हैं क्या है। Pairing of homologous chromosomes, option A है। Option B, four haploid cells are formed. Option number C, at the end of meiosis the number of chromosomes are reduced to half. और ऑप्शन नंबर डी है two cycles of DNA replication occurs. तो उम्मीद है आप सबने ऑप्शंस पढ़ लिए होंगे। अपना सही आंसर सोच लीजिए, टाइम ले लीजिए तीन से चार सेकेंड्स का और आंसर दे दीजिए, तब मैं आपको सही आंसर बता देती हूँ कि इसका सही आंसर क्या है। तो उम्मीद है आप सबने अपना सही आंसर दे दिया होगा। तो मैं आपको अप, अपना सही आंसर बता देती हूँ कि इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर है option number D, two cycle of DNA replication occur. कभी भी मियोसिस में दो साइकिल नहीं होती डीएनए रेप्लिकेशन की, सिर्फ एक ही साइकिल होती है। इस वजह से ये ऑप्शन हमारा रॉन्ग है। तो चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं अपना क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या है, चलिए पढ़ लेते हैं। Select the correct statement about G one phase. तो हमें इन गिवन स्टेटमेंट में से जी वन फेज के लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है उसे टिक करना है। तो हमारा ऑप्शन क्या क्या है? ऑप्शन ए है cell is metabolically inactive, option number B है DNA in the cell does not replicate, option number C है it is not a phase of synthesis of macromolecules, और ऑप्शन नंबर डी है सेल स्टॉप्स ग्रोइंग। तो इनमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है? उम्मीद है आप सबने इस ऑप्शंस पढ़ लिए होंगे और आप सबने आंसर्स भी सोच लिया होगा। तो आप सभी लोग अपना आंसर्स लिख दीजिए, तब मैं आपको सही आंसर बता देती हूँ। इसका सही आंसर बता दिया जाए, इसका सही आंसर है option number B, DNA in the cell does not replicate. इस स्टेज में, जी वन फेज में सेल जो है मेटाबॉलिकली एक्टिव होती है, मैक्रोमोलिक्यूल्स का सिंथेसिस होता है और सेल ग्रो करती है। क्या नहीं होता है? DNA in the cell does not replicate, ये हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है, बाकी स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो चलिए हमारा क्वेश्चन प्रैक्टिस सीरीज यहीं ख़त्म होता है। हम लेके आएंगे अगले दिन इसी समय दस बजे नेक्स्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस सीरीज। तो इसी के साथ वीडियो को एंड।